C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-8, Rashiyon ki Tulna, पृष्ठ एक सौ चौरासी। आठ Dashamlav छह, Uddhar liye gaye dhan par Shulk अर्थात Sadharan Vyaj. सोहनी ने बताया कि वे एक नया स्कूटर खरीदने जा रहे हैं। मोहन ने पूछा कि क्या उनके पास इसके लिए पर्याप्त धन है। सोहनी ने उत्तर दिया कि उसके पिताजी इसके लिए बैंक से उधार धन यानी ऋण लेंगे। Uddhar liye gaye dhan को मूलधन कहते हैं। यह धन वापस करने से पहले ऋण प्राप्त करने वाले व्यक्ति द्वारा कुछ समय तक इसका उपयोग किया जाता है, अतः उसे उतने समय का धन उपयोग में लाने के बदले कुछ अतिरिक्त धन बैंक को देना होता है। यह अतिरिक्त धन ब्याज कहलाता है। एक निश्चित अवधि के बाद आपको मूलधन तथा ब्याज दोनों को मिलाकर पूरा धन वापस करना होता है, जिसे Mishradhan कहते हैं। अर्थात Mishradhan बराबर मूलधन जमा ब्याज। ब्याज एक निश्चित दर पर परिकलित किया जाता है, जो प्रायः प्रत्येक सौ रुपए के लिए एक वर्ष के लिए निर्धारित होता है। इसे इस प्रकार लिखा जा सकता है, दस प्रतिशत प्रति वर्ष या दस प्रतिशत वार्षिक। दस प्रतिशत वार्षिक का अर्थ है कि Uddhar liye gaye प्रत्येक सौ रुपए के लिए प्रत्येक वर्ष के बाद दस रुपए ब्याज के रूप में अतिरिक्त देने होंगे। एक उदाहरण लेकर देखें कि ब्याज कैसे परिकलित किया जाता है। उदाहरण बीस, अनीता पाँच हजार रुपए का एक ऋण पंद्रह प्रतिशत वार्षिक की दर से ब्याज पर लेती है। ज्ञात कीजिए कि एक वर्ष के बाद उसे कुल कितना धन वापस करना होगा। हल, उधार ली गई राशि बराबर पाँच हजार रुपये, ब्याज की दर बराबर पंद्रह प्रतिशत प्रतिवर्ष। इसका अर्थ है कि यदि वह सौ रुपये उधार लेती है तब उसे एक वर्ष बाद पंद्रह रुपये ब्याज के रूप में भी देने होंगे। अतः पाँच हजार रुपये के उधार पर उसे एक वर्ष बाद देने होंगे पंद्रह बटा सौ गुणा पाँच हजार रुपये बराबर सात सौ पचास रुपये।
अर्थात एक वर्ष बाद उसे ब्याज मिलाकर Mishradhan देना होगा पाँच हज़ार रुपये जमा सात सौ पचास रुपये बराबर पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये। एक वर्ष का ब्याज ज्ञात करने के लिए हम एक संबंध या सूत्र भी प्राप्त कर सकते हैं। हम मूलधन को P से तथा दर आर प्रतिशत वार्षिक को आर से प्रदर्शित करते हैं। तो हमें प्रत्येक सौ रुपये के लिए एक वर्ष का आर रुपये ब्याज देना होगा। अतः पी रुपये उधार लेने पर एक वर्ष का ब्याज आई होगा। आई बराबर आर गुणा पी बटा सौ बराबर पी गुणा आर बटा सौ। पृष्ठ एक सौ पिचासी। आठ Dashamlav छह Dashamlav एक। अनेक वर्षों के लिए ब्याज। अगर धन एक वर्ष से अधिक समय के लिए उधार लिया जाता है, तब ब्याज भी उस पूरे समय के लिए परिकलित किया जाता है जितने समय के लिए धन रखा गया है। उदाहरण के लिए, यदि अनीता वही धन उसी दर पर दो वर्ष बाद वापस करती, तब उसे ब्याज भी दुगना देना पड़ता, अर्थात 750 रुपये पहले वर्ष के लिए तथा 750 रुपये दूसरे वर्ष के लिए। मूलधन वही रहता है, बदलता नहीं, और ब्याज भी प्रत्येक वर्ष के लिए समान ही रहता है। इस प्रकार के ब्याज को Sadharan Vyaj कहते हैं। जिस प्रकार वर्षों की संख्या बढ़ती जाती है, उसी प्रकार ब्याज की राशि भी। तीन वर्ष के लिए सौ रुपये अठारह प्रतिशत वार्षिक दर से उधार लेने पर तीन वर्षों बाद ब्याज देना होगा अठारह जमा अठारह जमा अठारह बराबर तीन गुणा अठारह बराबर चौवन रुपये। हम एक वर्ष से अधिक समय के लिए भी Sadharan Vyaj ज्ञात करने के लिए सूत्र प्राप्त कर सकते हैं। हम देख चुके हैं कि पी रुपए के लिए आर प्रतिशत वार्षिक की दर से एक वर्ष बाद ब्याज देना होता है आर गुणा पी बटा सौ। अतः टी वर्षों के लिए दिया गया ब्याज आई होगा आई बराबर टी गुणा आर गुणा पी बटा सौ बराबर पी गुना आर गुना टी बटा सौ या पी आर टी बटा सौ। और टी वर्षों बाद Mishradhan ए होगा ए बराबर पी जमा आई।
प्रयास कीजिए। एक, दस हजार रुपये पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से जमा किए जाते हैं। एक वर्ष बाद कितना ब्याज प्राप्त होगा? दो, तीन हजार पाँच सौ रुपये सात प्रतिशत वार्षिक दर से उधार दिए जाते हैं। दो वर्ष बाद कितना Sadharan Vyaj देय होगा? तीन, छह हजार पचास रुपये छह दशमलव पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से उधार दिए जाते हैं। तीन वर्ष बाद कितना ब्याज तथा कितना Mishradhan देय होगा? चार, सात हजार रुपये तीन दशमलव पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष के लिए उधार लिए जाते हैं। दो वर्ष बाद कितना Mishradhan देय होगा? जैसे आपने क्रय विक्रय मूल्यों की समस्याओं में देखा था, उसी प्रकार सूत्र I बराबर P गुणा T गुणा R बटा सौ द्वारा चार राशियों में से कोई भी तीन ज्ञात होने पर चौथी ज्ञात की जा सकती है। पृष्ठ एक सौ छियासी। उदाहरण 21। चार हजार पाँच सौ रुपये के ऋण पर दो वर्ष बाद मनोहर सात सौ पचास रुपये Sadharan Vyaj देता है। ब्याज की दर प्रतिशत ज्ञात कीजिए। हल एक, आई बराबर P गुणा T गुणा R बटा सौ, अतः सात सौ पचास बराबर चार हजार पाँच सौ गुणा दो गुणा आर बटा सौ या सात सौ पचास बटा पैंतालीस गुणा दो बराबर आर, अतः ब्याज की दर बराबर आठ एक बटा तीन प्रतिशत वार्षिक। हल दो, दो वर्ष का ब्याज है साढ़े सात सौ रुपये, अतः एक वर्ष का ब्याज होगा साढ़े सात सौ बटा दो बराबर तीन सौ पिछहत्तर रुपये। अब चार हजार पाँच सौ रुपये पर ब्याज बराबर तीन सौ पिछहत्तर रुपये, अतः सौ रुपये पर ब्याज बराबर तीन सौ पिछहत्तर गुणा सौ बटा चार हजार पाँच सौ बराबर आठ एक बटा तीन प्रतिशत, अतः ब्याज की दर बराबर आठ एक बटा तीन प्रतिशत वार्षिक। प्रयास कीजिए। एक, आपके बैंक खाते में दो हजार चार सौ रुपये जमा हैं तथा ब्याज की दर पाँच प्रतिशत वार्षिक है। कितने वर्षों बाद ब्याज की राशि दो सौ चालीस रुपये होगी? दो, किसी धन का पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्ष का ब्याज चार सौ पचास रुपये होता है, वह धन ज्ञात कीजिए।
प्रश्नावली आठ दशमलव तीन। एक, क्रय विक्रय के निम्न सौदों में हानि या लाभ ज्ञात कीजिए। प्रत्येक दशा में प्रतिशत हानि या प्रतिशत लाभ भी ज्ञात कीजिए। ए, बगीचे में काम आने वाली कैंची 250 रुपये में खरीदी गई तथा 325 रुपये में बेची गई। बी, एक रेफ्रिजरेटर बारह हजार रुपये में खरीदा गया और तेरह हजार पाँच सौ रुपये में बेचा गया। सी, एक अलमारी दो हजार पाँच सौ रुपये में खरीदी गई और तीन हजार रुपये में बेची गई। डी, एक स्कर्ट दो सौ पचास रुपये में खरीद कर एक सौ पचास रुपये में बेची गई। दो, दिए गए प्रत्येक अनुपात के दोनों पदों को प्रतिशत में बदलिए। ए तीन अनुपात एक, बी दो अनुपात तीन अनुपात पाँच, सी एक अनुपात चार, डी एक अनुपात दो अनुपात पाँच। पृष्ठ एक सौ सत्तासी। तीन, एक नगर की जनसंख्या पच्चीस हजार से घटकर चौबीस हजार पाँच सौ रह गई। घटने का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। चार, अरुण ने एक कार तीन लाख पचास हजार रुपये में खरीदी। अगले वर्ष उसका मूल्य बढ़कर तीन लाख सत्तर हजार रुपये हो गया। कार के मूल्य की प्रतिशत वृद्धि ज्ञात कीजिए। पाँच, मैंने एक टीवी दस हजार रुपये में खरीदकर बीस प्रतिशत लाभ पर बेच दिया। मुझे बेचने पर कितना धन प्राप्त हुआ? छह, जूही एक वॉशिंग मशीन तेरह हजार पाँच सौ रुपये में बेचने पर बीस प्रतिशत की हानि उठाती है। उसने वह मशीन कितने में खरीदी थी? सात, एक, चौक पाउडर में कैल्शियम, कार्बन तथा ऑक्सीजन का अनुपात दस अनुपात तीन अनुपात बारह होता है। इसमें कार्बन की प्रतिशत मात्रा ज्ञात कीजिए। दो, चाक की एक छड़ी में यदि कार्बन की मात्रा तीन ग्राम है तब उसका कुल भार कितना होगा? आठ, अमीना एक पुस्तक दो सौ पिछहत्तर रुपये में खरीद कर उसे पंद्रह प्रतिशत हानि पर बेचती है। पुस्तक का Vikraya Mulya ज्ञात कीजिए। नौ, प्रत्येक दशा में तीन वर्ष बाद कितना Mishradhan देय होगा? ए, मूलधन बराबर बारह हजार रुपये, दर बारह प्रतिशत वार्षिक। बी, मूलधन बराबर सात हजार पाँच सौ रुपये, दर पाँच प्रतिशत वार्षिक।
दस। छप्पन हज़ार रुपये पर दो वर्ष पश्चात किस दर से दो सौ अस्सी रुपये Sadharan Vyaj देय होगा? ग्यारह। मीना ने नौ प्रतिशत वार्षिक दर से एक वर्ष पश्चात पैंतालीस रुपये ब्याज के रूप में दिए। उसने कितना धन उधार लिया था? हमने क्या चर्चा की? एक, अपने दैनिक जीवन में हमें प्रायः दो राशियों के बीच तुलना करनी पड़ती है। ये राशियाँ ऊंचाई, भार, वेतन, प्राप्तांक आदि हो सकती हैं। दो 150 सेंटीमीटर तथा 75 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले दो व्यक्तियों की तुलना करने पर हम इसे अनुपात रूप में 150 अनुपात पिछहत्तर या दो अनुपात एक लिखते हैं। तीन, दो अनुपातों की तुलना उन्हें समान हर वाली भिन्नों में बदलकर की जा सकती है। यदि दोनों समान हर वाली भिन्नें समान हैं, तब हम कहते हैं कि दोनों अनुपात भी Tulya Anupat हैं। चार, यदि दो अनुपात तुल्य हैं, तब उनके चारों पद एक समानुपात बनाते हैं। उदाहरण के लिए दो अनुपात आठ अनुपात दो तथा सोलह अनुपात चार तुल्य हैं। अतः आठ, दो, सोलह तथा चार समानुपात में हैं। पाँच, तुलना करने की एक विधि प्रतिशत भी है। भिन्न जिनके हर सौ होते हैं, उनके अंश प्रतिशत प्रकट करते हैं। प्रतिशत का अर्थ होता है प्रत्येक सौ पर। पृष्ठ एक सौ अट्ठासी। छह, भिन्नों को प्रतिशत में बदला जा सकता है तथा प्रतिशत को भिन्नों में। उदाहरण के लिए एक बटा चार बराबर एक बटा चार गुणा सौ प्रतिशत बराबर पच्चीस प्रतिशत तथा पिछहत्तर प्रतिशत बराबर पिछहत्तर बटा सौ बराबर तीन बटा चार। सात, Dashamlav भिन्न को भी प्रतिशत में बदला जा सकता है तथा प्रतिशत को Dashamlav में। उदाहरण के लिए शून्य दशमलव दो पाँच बराबर है शून्य दशमलव दो पाँच गुणा सौ प्रतिशत के बराबर पच्चीस प्रतिशत।
आठ। प्रतिशत के हमारे दैनिक जीवन में व्यापक उपयोग हैं। ए। जब हमें किसी राशि का प्रतिशत ज्ञात हो, तब हम वह संपूर्ण राशि ज्ञात कर सकते हैं। बी। यदि हमें किसी राशि के भागों में अनुपात दिया हो, तब हम उन्हें प्रतिशत में भी बदल सकते हैं। सी। किसी राशि का घटना या बढ़ना भी प्रतिशत में दर्शाया जा सकता है। डी। किसी वस्तु के क्रय विक्रय में हुए लाभ या हानि को भी प्रतिशत में दर्शाया जा सकता है। ई। उधार लिए गए धन पर ब्याज परिकलन के लिए उसकी दर प्रतिशत में ही दी जाती है। उदाहरण के लिए आठ सौ रुपये तीन वर्ष के लिए बारह प्रतिशत ब्याज की दर पर उधार लिया गया। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक विकास सांगवान। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.